Hello guys, दोस्तों ESIC का exam जब से conduct हुआ है, एक point मन में आ रहा है कि sir result कब तक आएगा, means क्या 30th of April को होगा, कितना time हमें मिलेगा, pre के result से means तक में, तो guys जैसा भी आपने previous days में देखा था, सब लोगों को लग रहा था कि यार 99 March को तो हो लिए है, ये है वो है, होगा निए exam होगा, लेकिन exam उसी date को हुआ, काफी लोग ये चीज टैलमा में रहते हैं और अपनी preparation को नहीं करते हैं, तो मैं आपको बता दूँ, आपको 30 April date मान कर रखनी है, means का examination 30 April को है, result मेरा ऐसा assumption है, कि 10 April से लेकर 14-15 April के बीच में कोई भी date में आपका result जो है, वो guys announce हो जाएगा, तो आपका ESIC pre clear हो रहा है या नहीं हो रहा है, फिर एक-दो दूनों में आपके admit card आजाएंगे और आपको अपनी means की date भी पता चल जाएगी, तो आप यह मान कर चले हैं, कि अगर आपने pre ठीक साक्से किया है, देखो सबी लोग एक overall average paper को बना कर आया थे, paper इसी था, ठीक है, अच्छे खासे लोगों के attempt भी हुए है, तो मैं यही कहूंगा कि इस paper में, अगर आपको लग रहा है कि मेरी accuracy अच्छी है, मेरी attempt ठीक है, तो आप means की त्यारी करो, general awareness अच्छे से करो, जन्बरी से पढ़ना स्टार्ट करो, तब ही जाकर आप इस exam को qualify कर पाएंगे, और एक PDF systematic way में है, आप weekly पढ़ना चाहते हो, monthly पढ़ना चाहते हो, only mcq, detailed mcq, banking, finance, finance, economic, यह सब हमने compiled version बहाँ पर डाल रखा है, एप से काफी benefit मिलेगा, तो आप जाएं, और आपको download करके इस PDF को subscribe कर लें, जब आप एप को download करोगे, तो आपको जाना होगा store पर, और बहाँ पर current affairs की पूरी membership आपको दिख जाएगी, जिसमें हम एक साल पुराना current affairs पूरे 2021 का दे रहें, प्लस पूरे 2022 का आपको provide करेंगे, तो सारे तमाम examination जो इस साल conduct होगे, उन सभी को आप cover कर पाएंगे, तो यह बात mind में रखें और अपनी त्यारी करें, आगे हम फिर मिलेंगे, thank you so much guys, have a good day to all a few months again, we will meet in the next video.